तो मैं गुलाम नहीं हूँ किसी चीज का। ये सिखा रहा हूँ तुम्हें, मेरे को दस पैसे का फायदा नहीं मिलेगा इसमें। ये सीख गए ना, मरते दम तक तगड़ी वैल्यू दोगे अपने बच्चों को, अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को, अपने दोस्तों को, अपने भाई को, अपनी बहन को, सबको एज अ इंसान। क्योंकि ये चीज जो मैं बता रहा हूँ ये कोई लड़का लड़की की चीज ही नहीं है, ये एक ह्यूमन थिंग है। द अजम्पशन कि दुनिया में मैं किसी में भी अगर इन्वेस्ट कर रहा हूँ इमोशनली और मुझे पलट के वो जो इन्वेस्टमेंट है उसका पूरा रिटर्न मिलने वाला है, इस अजम्पशन की कोई गारंटी नहीं है। अब इसका मतलब ये नहीं तुम्हें डर फील करना है कि ये तो फिर कभी किसी relationship में इन्वेस्ट ही नहीं करना चाहिए, ये नहीं कह रहा हूँ मैं। मैं कह रहा हूँ भाई तुम्हें जिंदगी में ये चीज़ समझनी है कि जब तक इंसान इस दुनिया में तुम चीज़ें के साथ डील कर रहे हो तुम्हें ये फैक्टर हमेशा रखना पड़ेगा कि उस इंसान का दिमाग पलट सकता है। Now there are many factors to that. Given कि वो हो सकता है इंसान यंग हो, जितना ज़्यादा यंग है उतना ज़्यादा और तुम्हारा चांसेस इंक्रीज हो जाती हैं कि वो इंसान अभी इंपल्सिव डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करेगा, क्योंकि वो अभी यंग होने की वजह से फिगर आउट करना चाह रहे हैं। उनकी क्यूरियोसिटी इतनी ज़्यादा है, उनके परसेप्शंस लाइफ में जीने के पैटर्न्स अभी उतने ही इल फॉर्म्ड हैं। अब तुम्हें मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया, दिमाग से अगर तुम इस इंसान के दोस्ती होते तो तुम ये पैटर्न्स कब के देख रहे होते कि, और तुम्हें सच बताऊँ दिल से तुम्हें दिखे भी होते, क्यों झूठ बोले दोस्त, तुम्हें दिखा होता कि ये इंसान एक्चुअली उससे एक टाइम में बात किया करती थी, इसने एक टाइम पे इसको छोड़ दिया। कोई भी चीज़ हवा की तरह नहीं होती किसी के साथ, तुम्हें उसकी भनक मिलती है। जितने लौंडे हैं, जहाँ पे कितनी लड़कियाँ हैं, जो भी चीज़ें आपके साथ हुई जिससे आपको चोट पहुँची हो, ऐसा नहीं है आपको वो लाइफ में वो चीज़ें ना दिखी हो, होती होए पहले, लेकिन आप सरप्राइज बाद में ऐसे फील करते हो क्योंकि आपने अपने आप को एक एक्सेप्शनल रूल में डाल दिया था कि मेरे साथ नहीं होगा। और यही पूरा खेल है दुनिया का कि आपको इस दुनिया में अपने आप को एक्सेप्शनल रूल में डालना बंद करना पड़ेगा। आप भी इंसान हो जितने हर कोई इंसान है। जब तक आप ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि ये आप उस इंसान की नज़र में उतने ही इंसान हो जितने कि बाकी लोग हैं, तब तक आप गेम में एक बायस के साथ खेल रहे हो कि मेरे साथ तो ये, हम्म, इसने ये प्रॉमिस किया था, मेरे साथ तो ये वो किया था। तो आप क्या कर रहे हो, अपने आप को जानबूझ के झूठ बोल के और इमोशंस के स्पाइडर वेब्स में फंसा रहे हो भाई, जिससे तुम घंटा ना निकल पाओगे। समझो मेरी बात। जितने लौंडे भी जिनको प्यार हो जाता है दूसरे लड़की को देख के, या लड़की से बात कर रहे हैं दोस्ती में प्यार हो गया, वो क्या कर रहे हैं, वो रूल ऑफ एक्सेप्शन में अपने आप को पुट किए पड़े हैं हर सिनारियो में जहाँ पे उनको एक अवेलेबल डेटा मिल रहा है कि यहाँ पे ये चीज़ रेड फ्लैग है, इसने इस लड़के को छोड़ा, इसका इससे दोस्त हो चुका था, इधर इसका एक क्लास में या स्कूल में दोस्त है जो उसके लाइन मारता रहता है, जिसको भी अपने दोस्ती में रखती है लेकिन उसको लाइन नहीं देती। लेकिन वो सारी चीज़ें जो कि मेरे पे भी अप्लाई हो रही हैं, लेकिन मैं अपने आप को रूल ऑफ एक्सेप्शन में रखे पड़ा हूँ क्योंकि मैं तो स्पेशल हूँ, क्योंकि बायस कनेक्ट है यहाँ पे, एक इंप्लिसिट बायस है, क्योंकि मैं, मैं हूँ तो मैं ये चीज़ अपने पे अप्लाई नहीं करूँगा। बताओ ये बेवकूफ़ी वाली बात है कि नहीं है?
दोस्त, दुनिया वो है मस्त जहाँ पे आप जीते हो। और मैं यहाँ पे एक सच्चाई वाली बात बता रहा हूँ, जहाँ पे आप जीते हो उस खुशी में कि आप अपने साथ हो। दुनिया में जब तक तुम निर्भर रहोगे किसी ना किसी के साथ के लिए, assistance, support, love, companionship, partnership, तब तक खुशी तो नहीं मिलने वाली दोस्त। मैं कैसे समझाऊं तुम्हें, हो सकता है तुम अट्ठारह के, उन्नीस के, बीस के, इक्कीस के, बाईस को तुम्हें ये चीज़ ना मिले, बट ये मिल भी सकती है अगर तुम ये कहो कि यार मुझे अपने साथ होने में भी थोड़ा गर्व महसूस करना है, थोड़ा प्यार महसूस करना है, थोड़ी सी सपोर्ट महसूस करनी है, थोड़ा सा कंफर्ट महसूस करना है दोस्त। कोई हो ना हो, एटलीस्ट मैं तो हूं ना अपने साथ। अपने से दोस्ती करके तो देखो दोस्त, एक बार, एक बार बस करके तो देखो दोस्त, कोशिश तो करो। तो ये इंसान अगर चला भी जाता है तो इतना फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि दुनिया में हजारों लोग हैं, आएंगे जाएंगे, जाने दो, जिसको आ रहा है आने दो। सबसे इंपॉर्टेंट है मैं अपने साथ हूं कि नहीं हूं। समझो इस चीज को। तुम दुखी इसलिए हो क्योंकि एक इंसान चला गया। क्या उसने कोई वादा किया था वो जिंदगी भर नहीं जाएगा? नहीं। क्या वो जब पैदा हुई थी कोई भगवान ने तुम्हें सांसारिक अग्रीमेंट भेजा था कि ये इंसान तुम्हारे साथ जिंदगी भर चिपका रहेगा? नहीं। क्या तुम्हारे माँ बाप ने टाइम मशीन यूज करके पुराने टाइम में जाके ग्रीक सिविलाइजेशन से एक स्लेव खरीद के लाए थे तुम्हारे लिए, वो कह रहे थे अब ये जिंदगी भर बेटा तुम्हारे लिए हम स्लेव खरीद के लाए, तुम्हारे साथ रहेगा? नहीं। तो किस बुनियाद पे भाई तुम दुखी हो रहे हो? तुम दुखी इसलिए हो क्योंकि एक इंसान चला गया, एक इंसान चला गया, एक इंसान है तो तुम्हारे पास, और इंसानों पे निर्भर अगर करके जिंदगी जी रहे हो तो तुम खुशी कैसे पा पाओगे दोस्त? इंसान तो जाते रहेंगे और आते रहेंगे, इंसान का कोई गारंटी थोड़ी है लाइफ में कि ये रहेगा। तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड को कल अगर जॉब लग गई, लेट्स से ऑस्ट्रेलिया में कहीं, अब क्या करोगे? जाके उसका पेपर जला दोगे क्या कि तेरे जो आए जाके ला पासपोर्ट ला अपना? तुम्हारे को समझना है रूट प्रॉब्लम क्या है। ये नहीं है कि इंसान चली गई, लड़कियों के बारे में कुछ बात है यहाँ पे, इस इनके बारे में बात करें तो रूट प्रॉब्लम इज तुम कहीं ना कहीं इस आइडियोलॉजी के बेसिस पे फंक्शन कर रहे थे कि तुम्हें एक इंसान चाहिए जिसके बेसिस पे तुम्हारी लाइफ में तब तुम कहते हो मैं कंफर्ट पा पाया हूँ एक लेवल का। That is wrong, that is a false sense of satisfaction. तुम्हें ये सेटिस्फैक्शन या सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन पाना है by living with yourself. And उसके बाद जब तुम कंफर्ट लेवल पे राइड कर रहे हो, जहां पे तुम कह रहे हो कि भाई मैं अपने में खुश हूं अपने साथ, and then you find a person you like oh would you like to be with me, that's a great ride. ये नहीं कि मैं मिजरेबल हूं अकेला, क्या तुम मुझे मेरे साथ आके सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन दोगी? Imagine how toxic and scary that is, क्योंकि जब भी वो इंसान गया सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन चला गया।
How can you live your life like that? तुम सब जितने लड़के देख रहे हो जो इस वक्त सिंगल हो, तुम सबकी जिंदगी में the mission in your life is not अभी कि लड़की पटानी है, लड़की चाहिए, लड़की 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 लड़की, या लड़कियाँ ऐसे होती हैं, लड़कियाँ ऐसे पटती हैं। नहीं, you have to find that sense of satisfaction अपने साथ रहने में, एंड दैट्स द वर्क। वो है गेम जो तुम्हें फिगर आउट करना है कि मेरी पर्सनालिटी में what are the things that I that keep me satisfied with myself. वो कल्चरल गेम क्या है, वो इंटरेस्ट बेसिस पे गेम क्या है, वो इंटेलेक्चुअल गेम क्या है, वो क्या मिठाइयाँ हैं जितनी भी इंटेलेक्चुअल हो सकती है, बॉडी के हिसाब से हो सकती है, एक्टिविटी हो सकती है, प्रैक्टिसेस हो सकती है, अचीवमेंट हो सकते हैं। क्या वो चीज़ें हैं जिन जब तक वो मेरे पास रहती हैं और मैं अपने पास जब तक रहता हूँ, मेरी दोस्ती अपने से इतनी अच्छा कनेक्ट है कि मैं यू नो एक level of sense of satisfaction पा पाता हूँ कि दोस्त कोई ज़रूरत नहीं है, अगर अभी कोई नहीं है तो ये फील करने की कि तू अकेला है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है तू जिंदगी भर इमोशनली अकेला रह सकता है, लेकिन तू इमोशनली क्रिपल्ड भी नहीं है अगर तेरे पास कोई पार्टनर नहीं है। ये समझ, एक्सट्रीम्स में क्यों खेल रहा है भाई? या तो मैं इमोशनली हंड्रेड परसेंट पूरा तब हूँ जब लड़की है, अगर लड़की नहीं है तो मैं इमोशनली क्रिपल्ड हूँ। ये कैसी रियलिटी है यार? बीच में भी एक जोन है भाई जहाँ पे तुम चिल हो, लौंडे हो। पता है कई लोग हैं जो कमेंट में लिखते हैं shwetabh भाई कम्स फ्रॉम अ पॉइंट की जब वो advice देते हैं लड़कियों में, जो वो कह रहे हैं कॉन्फिडेंट रहो, ये वो रहो। मैं कभी ऐसी advice दे ही नहीं रहा हूँ जहाँ पे मैं कह रहा हूँ कॉन्फिडेंट बन जाओ। कैसे बन जाओगे? गाजर का हलवा है क्या बनाया खा लिया कॉन्फिडेंट हो गए? मैं हमेशा सेल्फ वर्क की बात करता हूँ, जैसे अभी मैं कर रहा हूँ, ये बात तुम्हें समझ में आ रही है। द ओनली डिफरेंस इज तुम इन चूतियों की बातें सुन रहे हो जो तुम्हें कह रहे हैं हम थाली में तुम्हें सोल्यूशन दे देंगे। मैं कह रहा हूँ सोल्यूशन तुम्हें थोड़ा सा फिगर आउट करना है और थोड़ा सा हार्ड है, उसमें काम है। सच ये है तुम्हारा रिलक्टेंस है, there is a level of hesitance in you to work for yourself. Self work करने में तुम्हारी फटती है तो तुम शॉर्टकट ढूंढ रहे हो। भाई गाइस जो तुम्हें सिखा रहे हैं हम ऐसे लड़की पटवा देंगे तुमसे, और तुम इन्हीं दो बाइनरी में फंसे हुए हो इसलिए कि इमोशनली क्रिपल्ड हूँ या तो, या इमोशनली होल मैं तभी हूँ जब मेरे पास लड़की है। दैट्स द प्रॉब्लम भाई। मैं कह रहा हूँ चिल बनो अपनी लाइफ में, एंड उसके लिए यस वर्क करना पड़ेगा, but the upside of that भाई लड़कियों की लाइफ में प्रॉब्लम नहीं रहेगी, बिकॉज लड़की को कॉन्फिडेंस तुम्हें दिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यू विल एक्ज्यूड कॉन्फिडेंस मेरे भाई, because you are emotionally secure. But उसके लिए वर्क करना पड़ता है, उसके लिए अपने से दोस्ती करनी पड़ती है, अपने आप से प्यार करना पड़ता है, अपने आप साथ को एम्ब्रेस करना पड़ता है कि तू टेंशन क्यों ले रहा है, मैं हूँ ना तेरे साथ, आज दोनों साथ मिलके कुछ मस्त काम करते हैं। क्या हो सकता है मस्त काम? अबे यार ये चीज़ पढ़ने का मन करता था हमेशा से, इस चीज़ में इंटरेस्ट है, ये चीज़ सीखने में मन है, लेकिन मेरे भाई अपने अंदर की कॉन्वर्सेशन बता रहा हूँ, इनर कॉन्वर्सेशन भाई फाड़ना भी है लाइफ में यार, कुछ बनना भी है। क्या गजब relationship है अपने साथ जब ऐसे इंसान इसी relationship में एंगेज करता है जहां पे वो अकेला नहीं है, क्योंकि उसके साथ तुम्हारे दिमाग में एक आइडेंटिटी है, द सेल्फ, जो तुम्हें एम्पावर करती है। कर सकते हो, सोचो क्या फ्रूटफुल relationship है, एज अपोज टू भैंचोद गुलाम बनना, to a need, to a desire.
एंड उसके बाद ऐसी क्रिपलिंग घटिया फिलोसफीज में पार्टिसिपेट करना जो कि एक्चुअल में वेस्टर्न है। पिकअप आर्ट क्या है? इंडियन है तुम्हारी कोई चीज जो इनहेरेंटली कल्चरली तुम्हारे से कंप्लीटली ऑपोजिट है, उसके अंदर तुम घुस के कंफर्टेबल कैसे फील कर सकते हो जब तुम्हारे डीएनए में ही नहीं है रोड पे लड़कियों को रोक के बात करना, क्योंकि तुम्हारा कल्चरली कंडीशनिंग जो जेनेटिकली हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स या थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स में जो हुई है, तो भाई तुम उसमें कंफर्ट कैसे पा सकते हो यार? तुम एनी डे इंफीरियर फील करोगे उसमें। सो मे बी तुम वो कोई मोड ऑफ एग्जीक्यूशन या मोड ऑफ फंक्शनिंग चूज करो जहां पे तुम खुद को एम्पावर करते हो लॉन्ग टर्म में, नॉट जस्ट कि ओ I need a fucking girlfriend और वहीं तक मेरे को सोल्यूशन दे दो, उसके बाद क्या करें। मैं तुम्हें सोल्यूशन दे रहा हूं। ऐसी थिंकिंग अगर तुम ये चीज करते हो जो लाइफ टाइम सर्व करेगी, एक relationship में हो तब भी you are chill with yourself, यानी कि relationship भी let's just say toxic relationship में आ गए हो तुम और सामने वाला अब तुम्हारी इमोशंस को यूज कर रहा है तुम्हारे अगेंस्ट, एंड तुम झुकते नहीं हो because you have a companion in yourself and you realise दोस्त ये एक्सेप्टेबल नहीं है, यहां पे जिल्लत महसूस करनी पड़ रही है, यहां पे वो चीज फील कर रहा हूं मैं जो नहीं करना चाहता लेकिन मजबूरी में करना पड़ रहा है। तो मैं इस चीज से अपने आप में घुटने पे गिर के नहीं एक्सेप्ट करने वाला, मैं उठ के निकल सकता हूं और उसके बाद भी मैं ठीक रहूंगा। तो मैं गुलाम नहीं हूं किसी चीज का। ये सिखा रहा हूं तुम्हें, मेरे को दस पैसे का फायदा नहीं मिलेगा इसमें। ये सीख गए ना, मरते दम तक तगड़ी वैल्यू दोगे अपने बच्चों को, अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को, अपने दोस्तों को, अपने भाई को, अपनी बहन को, सबको एज अ इंसान। क्योंकि ये चीज जो मैं बता रहा हूं ये कोई लड़का लड़की की चीज ही नहीं है, ये एक ह्यूमन थिंग है। Every human being can use this.